দিলো মই।
ये आपका कमियां है, आप माफी मांगना चाहिए सबके सामने। जो भाई मैं इतना दिनों से खामोश था, मैं चुप इतना दिन से बढ़वा दिया और अभी आज पकड़ लिया। पढ़ाई नहीं है, शिक्षा नहीं है, छह स्कूलें बंद किया जा रहा है, सरकारी स्कूल। दोस्तों आप सब कैसे हो? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। मैं तफज्जुल हुसैन और आप लोग देख रहे हो TL Gallery. दोस्तों Child Marriage act जो अभी Assam पे लागू किया है, Assam का himanth viswa sarmah जी मुख्यमंत्री, उन्होंने जो एक ही रात में जो आ, मुद्दा उठाया और पुलिस को बोला जाके उठाओ सबको, इसका ऊपर बड़ी सवाल है दोस्तों। मैं इसको सपोर्ट करता हूं। पहले, पहले बता दूं, मैं बाल्य विवाह के विरुद्ध हूं। मैं बाल्य विवाह को मैं सपोर्ट कहीं कतई नहीं करता हूं, उसका साफ विरोध करता हूं जो बाल्य विवाह रुके। लेकिन अभी ऐसा हुआ जो लगता है ये मानव अधिकार के हनन हो रहा है, क्योंकि आप एक ही रात में बता दिया सबको उठा के लेके आओ। Child Marriage act का देह, आ, कानून के हिसाब से आप सभी को पता है, नाबालक हो उनको शादी नहीं कर सकते। वही कानून आज के नहीं है, 2006 से बने हुए, उसको गृहित किया गया 2006 में, और अभी एक रात में बता दो जाओ सबको उठा के लेके आओ, वो कैसे हो सकता है? ये फैमिली का, ये फैमिली से आज जो रो रही है जो औरत, इनका दो ही बेटा है, दोनों को पुलिस उठा के लेके गए। अगर उस फैमिली पे वो दो ही कमाईदार है, दोनों ही कमाई करते हैं, और दो लड़का, उसका बाबा भी बुढ़ा है, हाथ खराब है, मेडिकल है, माँ अभी देखभाल कौन करेगा? ये घर में दो औरत भी है, दो चार बच्चे भी है, तो ये दो कमाईदार बच्चों लड़कों को सरकार पुलिस उठा के ले जाएगा तो ये फैमिली की क्या हालत हो रही है? आप सोचो दोस्तों। हम इसका सपोर्ट करते हैं, हमारा मुख्यमंत्री जो, जो कानून जो पदक्षेप लिया है इसको हम सपोर्ट करते हैं, लेकिन कैसे? इस तरह नहीं है। आप उसी दिन रात बोलो, जिस दिन से आप लागू किए हैं उसी दिन बोलो, अगर आज से कोई, आज से कोई बाल्य विवाह करे तो उसको काल से उसको अंदर जेल में दाखिल करेंगे। ऐसा ही बात करो तो हम सपोर्ट करते हैं। आप सात साल से आप बीजेपी सरकार Assam पे है, सारा इंडिया पे है, सात साल से चुपे क्यों बैठे थे? इसका ऊपर सवाल Assam का मुख्यमंत्री जी को कह रहा हूं। आप तो पहले से भी, आप बहुत बड़े बड़े कांग्रेस से भी, आप 2006 से 6 के पहले से आप मंत्री थे, स्वास्थ्य मंत्री थे, आप शिक्षा मंत्री थे, तब भी तो आपको वो दायित्व था, तब भी तो आप वो सवाल उठाते थे, और तब, तब से अगर ले, ये आ, कानून का ऊपर आप लोग कार्रवाई करते थे तो बिल्कुल अभी जाहिर सी बात है बाल्य विवाह नहीं होता। अभी जो सब लड़कियों को आप उठा के लेके जा रहे हैं उन लोग शादी ही नहीं करते।
क्योंकि उस सबको पता होता था जो भाई बाल्य विवाह करे तो पुलिस पकड़ के ले जाए। लेकिन आप अभी आपने क्या किया, आपने एक रात में बोले और सबको उठा के ले जाए। आप लोग तो बहुत लोग सवाल करते हो, सऊदी अरब की कानून, इस्लामिक कानून कानून बहुत कट्टर है, लेकिन आप लोग सोचो ये आपके कट्टरपन है क्या नहीं है। 2006 से कानून बना हुआ है, उस कानून को आप घाप दे के बैठ के रखे हैं चुपचाप करके, और उससे बाल्य विवाह करे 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 और फटक से एक रात में उठा के ले जाए। ये आपकी क्या है? आप अपने पे सवाल करो मुख्यमंत्री जी, ये आपका कमियां है, आप माफी मांगना चाहिए सबके सामने। जो भाई मैं इतना दिनों से खामोश था, मैं चुप था, मुझे तो आप लोग विधायक बनाते रहते थे, मंत्री बनाते थे, लेकिन मैं उसका ऊपर सवाल नहीं किया या उसका ऊपर कार्रवाई के लिए कोई पदक्षेप नहीं किया। आप तो कम से कम अभी सात साल से हो अपर आपका बीजेपी सरकार, तब से अगर कह दिया होते तो लोग सुधर जाते। देखो उस फैमिली के जो बच्चे हैं, छोटा छोटा, कोई गर्भवती है, कोई बच्चा छोटा छोटा है, एक फैमिली पे एक बच्चा है, अभी इस फैमिली पे दो लड़के हैं, दोनों को आप लोग उठा गया लेके गया। आप लोग बोल रहे हो वो दे देंगे ले महिलाओं के लिए, ये दे देंगे, वो सब में थोड़ी पेट भरेगा उनका फैमिली की, नहीं भरेगा ना। अब जब से यह कानून पुलिस को बोल रहे थे अभी से उठाओ, तब से अब कहना यही था आपका मानव का इंसानियत वही होता जो आज से अगर कोई शादी करे तो कल से उसको जेल जाना पड़े। लेकिन आप इतना दिन से खामोश थे, करवा रहे थे, मतलब इतना दिन से बढ़वा दिया और अभी आज पकड़ लिया। ये भाई पता नहीं है ये सब कौन सा इंसानियत है। खैर ये वीडियो ज्यादा नहीं करना है, दुख है, ये सपोर्ट करता हूं हम, ये कानून का ऊपर हमारा आस्था है, विश्वास है, ये कानून से हम सपोर्ट करके और इस कानून से हमारा जो देश में बाल्य विवाह बहुत है, बहुत बढ़ चुका है, उसका ऊपर कोई लगवा लगाव हो, क्योंकि बहुत जनसंख्या वृद्धि हो रहा है। और एक बात है दोस्तों, शिक्षा के ऊपर ध्यान देना चाहिए। Assam के मुख्यमंत्री जी शिक्षा के ऊपर ध्यान देना चाहिए। अभी आ, कल मैंने एक न्यूज में देखा हूं, जो बाल्य विवाह सबसे कम केरला पे हो रहा है। क्यों? वहीं पे शिक्षा है, वहीं पे शिक्षा है, एट परसेंट कुछ ना नाइन परसेंट के आसपास कुछ है। और यूपी Assam, Assam तो तीन नंबर पे, यूपी चार नंबर पे है। मतलब ये जो बाल्य विवाह है खूब ज्यादा हो रहा है अनपढ़ के लिए, पढ़ाई नहीं है, शिक्षा नहीं है। और Assam के और एक वीडियो क्या बताऊं, Assam पे शिक्षा बंद होने जा रहा है यार। कल एक वीडियो देखा तो नौगांव जिले के छह स्कूलें बंद किया जा रहा है, सरकारी स्कूल बंद किया जा रहा है। तो पढ़ाई कहाँ जा रहा है? पढ़ाई नीचे जा रहा है। अफसोस की बात है। मैं आखिर में Assam के मुख्यमंत्री जी को रिक्वेस्ट करता हूं, अभी जो सब हुआ है 2023 का पहले वो सब हो गया, उसका ऊपर कुछ कार्रवाई करे। और अभी से 2023 से ऐसा अगर कोई शादी करे, कम उम्र की लड़की या कम उम्र का लड़का, तो उनका फैमिली को आप एक्शन करो, उसका गांव वासियों को, मुरब्बियों को आप लोग एक्शन करो, हम सपोर्ट करते हैं।
हम सपोर्ट करते हैं, उसका माँ बाप को भी ले जाओ जेल में, क्योंकि क्यों ऐसे गलत करे? अगर माँ बाप को पता नहीं है, भगा के चुरा के लेके आया, तो माँ बाप की फर्ज है जाके पुलिस पे अपने लड़के को कंप्लेन करके पकड़ के दे, आगे बढ़ा के दे जो मेरा लड़का गलत किया।